मेंस आंसर राइटिंग के संदर्भ में पॉलिटी का ये प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का क्या महत्व है? भारत के संविधान में प्रस्तावना में प्रतिस्थापित भारतीय राज्य व्यवस्था के दर्शन को सुस्पष्ट करना है। ये मंजू की कॉपी है चाईबासा से और इनका आंसर सबसे बेस्ट आंसर है। तो प्रस्तावना भारतीय संविधान का सार रूप होता है। यह संविधान की कुंजी है। किसी भी संविधान की प्रस्तावना में संविधान के ध्येय एवं उद्देश्य का वर्णन होता है। साथ ही प्रस्तावना में उन मूलभूत दर्शनों का उल्लेख होता है जिस पर वह संविधान आधारित होता है। तो भूमिका में इनका लिखना है और आगे लिखती हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना को उद्देश्य प्रस्ताव के रूप में 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा के द्वारा स्वीकार कर लिया गया। ठीक है, तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना का यहाँ पे महत्व पूछा गया है और महत्व के साथ साथ संविधान में प्रस्तावना में प्रतिस्थापित जो भारतीय राज्य व्यवस्था है ना, तो भारतीय राज्य व्यवस्था के दर्शन को सुस्पष्ट करना है। तो ये दो चीजों पे आपको विशेष फोकस करके आपके आंसर को लिखना है। तो इन सब की एक भूमिका होगी और भूमिका में बड़ा अच्छा भूमिका है इनका। तो प्रस्तावना संविधान का सार रूप है, एसेंस है, कुंजी है। ठीक है, किसी भी संविधान की प्रस्तावना में संविधान के ध्येय और उद्देश्यों का वर्णन होता है। अच्छा लिखा हुआ है, इनका भूमिका बहुत शानदार है। बाकी लोग भी इसको फॉलो कर सकते हैं। हो सकता है थोड़ा वाक्य को बदल दें अपना और लिख सकते हैं कि संविधान जो प्रस्तावना है वो संविधान का प्रथम पृष्ठ है या आमुख है, और यह जो प्रस्तावना है वो संविधान का सार रूप हो जाता है, कुंजी हो जाता है, संविधान की आत्मा भी कहलाती है ये। तो आप वहां से भी स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि संविधान के लक्ष्यों को, उद्देश्यों को बताता है। अच्छा है इनका। और इसके बाद प्रस्तावना का दर्शन। तो प्रस्तावना के दर्शन में शासन के लक्ष्य व आदर्शों के परिप्रेक्ष्य में और शासन की प्रकृति के परिप्रेक्ष्य में, बहुत शानदार इनका ये डिवीजन है, बहुत अच्छा है। तो शासन के लक्ष्य व आदर्शों के परिप्रेक्ष्य में जनता संप्रभु, आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक न्याय है, बंधुता का विकास है, एकता और अखंडता है। शासन की जो प्रकृति है वो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है। हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है ना, गणराज्य, लोकतंत्रात्मक, समाजवादी पंथ, बहुत बढ़िया है इनका। ठीक है, तो प्रस्तावना का जो दर्शन है वो यहाँ पे लिखा हुआ है शासन के लक्ष्यों और आदर्शों के परिप्रेक्ष्य में। तो मिला जुला करके अगर देखा जाए तो प्रस्तावना के दर्शन में मिला जुला के उन्होंने बताने की कोशिश की कि शासन के लक्ष्य और उद्देश्य क्या है और शासन की प्रकृति के परिप्रेक्ष्य में या राज्य की प्रकृति के परिप्रेक्ष्य में। ठीक है, तो यहाँ पे आप राज्य भी कर दीजिएगा, यानी कि भारत की प्रकृति तो राज्य लिखा जाता है, तो राज्य की प्रकृति के परिप्रेक्ष्य में शासन के लक्ष्य या संविधान के आदर्शों और उद्देश्यों का क्या वर्णन किया गया है। तो ठीक है, बहुत बढ़िया है। और शासन के लक्ष्यों और आदर्शों के परिप्रेक्ष्य में उन्होंने बताया कि शक्ति के अधिकार का स्रोत व संप्रभुता जनता में है। देखिए बहुत अच्छी लाइन यहाँ पे लिखी हुई है इनकी कि शक्ति के यानी कि जो सत्ता का स्रोत है वो दरअसल भारत की जनता है और संप्रभुता का भी जो स्रोत है या संप्रभुता जो है वो भारत की जनता में ही निहित है। ना संसद ना न्यायपालिका बल्कि देश की जनता, क्योंकि इसकी शुरुआत हम भारत के लोग से होती है। उसके बाद न्याय, तो राजनीतिक न्याय, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, न्याय के बारे में विस्तार से बताया है, राजनीतिक न्याय, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय। अनुच्छेद 326 के, देखिए राजनीतिक न्याय में इनका वर्णन होता है कि अनुच्छेद 326 के तहत सार्वभौम वयस्क मताधिकार है, चुनाव लड़ने, शासन करने, पार्टी बनाने, एस सी एस टी आरक्षण है। और सामाजिक न्याय में अनुच्छेद 14 है, 15, 16 है, 17 है, ठीक है, अच्छा है। तो आर्थिक न्याय, तो सामाजिक समानता के तहत जो लैंगिक विभेद को मना किया गया या किसी भी प्रकार से धर्म जलज यानी कि धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध किया गया है, ना। तो ये उनका पूरा लिखा हुआ है, बहुत अच्छा है। आर्थिक न्याय में समान कार्य के लिए समान वेतन, आर्थिक संकेंद्रण को रोकना। इसके बाद व्यक्ति की गरिमा, बंधुता का विकास, बंधुता के विकास में कुछ नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ बंधुता के विकास में लिख दीजिएगा भाईचारे को बढ़ावा, भाईचारे को, भाईचारे को बढ़ावा। देखिए बंधुता का जो विकास है ये होता कैसे, भारत के संविधान का जो उद्देश्य प्रस्ताव जब स्वीकार कर लिया गया था तो उसमें बंधुता नहीं था। दरअसल ये बंधुत्व की जो अवधारणा है वो प्रारूप समिति की है। होता क्या है कि 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की मृत्यु हो जाती है। 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद 21 फरवरी 1948 को प्रारूप समिति के अध्यक्ष बी आर अंबेडकर पत्र लिखते हैं संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, और वो कहते हैं अपने पत्र में कि प्रारूप समिति ने प्रस्तावना में बंधुत्व से संबंधित एक नया अध्याय जोड़ा है, हालाँकि यह जो बंधुत्व है वो उद्देश्य प्रस्ताव में नहीं है। तो प्रारूप समिति ने ऐसा महसूस किया था कि गांधी की हत्या के बाद से जब देश भर में जनता काफी आक्रोशित हो गई थी तो सबसे अधिक जो आवश्यकता थी वो बंधुत्व और सद्भाव की आवश्यकता थी। यही कारण है कि 25 नवंबर 1949 को जब संविधान सभा की बैठक हो रही थी, उस बैठक में अंबेडकर का कहना था कि बंधुत्व के बिना समानता और स्वतंत्रता की जड़ें अधिक गहरी नहीं होगी। तो ये अंबेडकर का विचार था और बंधुत्व के बारे में लिख दीजिएगा भाईचारे को बढ़ावा। और इसको और अगर कुछ लिखना होगा तो या समझना होगा तो ध्यान रखिएगा भारत के आर्टिकल 51 ए जो कि मौलिक कर्तव्य है, तो इस मौलिक कर्तव्य में आपको बंधुता का अवधारणा दिखाई देगा, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है, है ना, कि वह धार्मिक, भाषाई, क्षेत्रीय और वर्ग विविधता से ऊपर, ऊपर उठ करके सौहार्द और आपसी भाईचारे की भावना को प्रोत्साहित करेगा, है ना। तो इस तरीके से बंधुत्व को देखिएगा तो व्यक्ति का सम्मान हो जाता है, देश की और एकता और अखंडता की भी जो भावना है वो भी शामिल हो जाती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये बंधुत्व है। और एक लाइन में लिखना है, भाईचारे को बढ़ावा देता है। राष्ट्र की एकता और अखंडता का परिरक्षण है, तो लक्ष्य और आदर्श है स्वतंत्रता, समानता, स्रोत व संप्रभुता, न्याय, गरिमा, भाईचारा, एकता और अखंडता। तो राष्ट्र की एकता और अखंडता का परिरक्षण संविधान करता है, प्रस्तावना करता है। शासन की प्रकृति के परिप्रेक्ष्य में गणराज्य, शासक चुनाव के द्वारा न कि वंशानुगत, बहुत बढ़िया है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, आंतरिक और बाह्य रूप से स्वतंत्र निर्णय, लोकतंत्रात्मक, जनता ही सब कुछ। लोकतंत्र में ध्यान रखिएगा, भारत में राजनीतिक और सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना करने की भी बात की गई है। तो शासन की प्रकृति के संदर्भ में भी अच्छा लिखा हुआ है। उत्तरदायित्व है ना, अब देखिए एक डायग्राम बना दिया गया जिसमें लोकतंत्र है यहाँ पे, उसमें उत्तरदायित्व भी है, प्रतिनिधित्व भी है, है ना, और यहाँ पे भागीदारी भी है, तो ये बहुत अच्छा है। समाजवादी, सामाजिक और आर्थिक विषमता से मुक्त भारत, बहुत बढ़िया है। कहने का मतलब हो कि समाजवाद के तहत सब कुछ राष्ट्रीयकरण उसका नहीं किया गया है, बल्कि जनता के हित को देख करके, जनता की आर्थिक स्थिति को देख करके यहाँ पे ऐसा अवधारणा अपनाया गया जिससे जो कि जो संसाधन उसका केंद्रीयकरण नहीं हो या विभेद नहीं हो, तो सामाजिक और आर्थिक विषमता से मुक्त भारत की अवधारणा है। यहाँ पे संपत्ति का न्यायपूर्ण वितरण है, पंथ निरपेक्ष, राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, धार्मिक मामलों में तटस्थ और प्रस्तावना का महत्व। तो प्रस्तावना के महत्व में राज्य का स्वरूप है, उद्देश्य है, न्यायपालिका का मार्गदर्शक, मूल ढांचे की पहचान, लागू करने की तिथि और प्राधिकार का स्रोत। ठीक है, महत्व भी अच्छा है। राज्य का स्वरूप बताती है, ठीक है। संविधान का उद्देश्य और लक्ष्य सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, व्यक्ति विश्वास, धर्म और उपासना, प्रतिष्ठा और अवसर के समानता, व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्रीय एकता को बढ़ाना, अखंडता को बढ़ाना। ठीक रहा, अच्छा है। तो संविधान के लागू करने की तिथि और निष्कर्ष डाला गया कि यह कहा जा सकता है कि प्रस्तावना में प्रतिबंधकारी शक्तियां भले ही ना हो, परंतु हमारे संविधान की आत्मा है। ठीक, अच्छा लिखा हुआ है। और, और कृष्णा स्वामी अय्यर का भी स्टेटमेंट है, तो बहुत बढ़िया है। मंजू का जो कि चाईबासा से लिखी है। ध्यान रखिएगा, भारत के संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार से सवाल बन सकते हैं। एक तो प्रस्तावना क्या है, इसके अर्थ को भी पूछा जा सकता है, है ना। प्रस्तावना में शामिल सारे शब्दों का अर्थ बताइए, प्रस्तावना का महत्व बता दीजिए, प्रस्तावना से जुड़े विवाद पूछा जा सकता है, प्रस्तावना की आलोचना आपसे पूछी जा सकती है। तो इन सब पे आप लोग हमेशा रेडी रहिएगा, ठीक है। तो और कई मामलों में यहाँ से पूछा सकते हैं, मान लीजिए यहाँ से कोई शब्द उठा लिया गया है, जैसे मान लीजिए कि पंथ निरपेक्ष है ना, तो भारत पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है या नहीं, या भारत धर्म निरपेक्ष राष्ट्र है या नहीं, इसकी व्याख्या कीजिए। आपसे एक सवाल यहाँ से पूछा सकता है, ठीक है। वैसे ही समाजवाद से भी सवाल पूछा सकता है ना, या संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवाद, लोकतांत्रिक गणराज्य, इन सब शब्दों को उठा करके सवाल आप लोगों से पूछा सकता है। तो हमेशा इन सब पे तैयार रहिएगा आप अपने आंसर लिखने के संदर्भ में। तो प्रस्तावना पे ये बातें हुई। दरअसल ध्यान रखिएगा, जो संविधान की प्रस्तावना है वो प्रस्तावना क्या है, तो संविधान की का पहला पन्ना है, संविधान का आमुख इसको हम लोग कहते हैं। आमुख का मतलब कि ये संविधान का प्रथम पृष्ठ हो जाता है, जिसमें ये बताया गया है कि आगे क्या है, यानी कि संविधान के बाकी हिस्सों में क्या लिखा गया है वो दरअसल आमुख में ही बता दिया गया है। तो प्रस्तावना, इसी कारण कई लोग प्रस्तावना को संविधान की आत्मा भी कहते हैं और आदर्श भी कहते हैं।
संविधान की जो प्रस्तावना है वो जनता की आकांक्षा को ही बता, बताता है और जब आकांक्षा को बताता है या लक्ष्य को बताता है तभी तो इसके लिए एक शब्द इस्तेमाल हम कर देते हैं, या इसी आकांक्षा की पूर्ति के लिए सरकार बनाई गई है। सरकार के तीन अंग होते हैं, यानी कि विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, है ना। अब देखिए भारत के संविधान की प्रस्तावना को और अगर हम खोलेंगे तो सरकार भी निकल करके आता है। तो जो विधायिका है वो कानून बनाते समय जनता की भावना को ध्यान में रखती है, और इस भावना को कौन बताता है? तो इस भावना को बताने वाला है वो प्रस्तावना। ध्यान रखिएगा, तो विधायिका जो है वो कानून बनाते समय जनता की भावना को ध्यान में रखती है। कार्यपालिका, तो ये जो कार्यपालिका या मंत्रिपरिषद या नौकरशाही है, ये दरअसल जनता की भावना के अनुसार ही अपनी क्रियाओं का संपादन करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई योजना बनाना होगा या बजट बनाना है या, या बजट को प्रस्तुत करना है, तो कार्यपालिका जनता की भावना के अनुसार, जनता की इच्छा के अनुसार ही अपनी क्रियाओं का या योजनाओं का संपादन करती है। ठीक वैसे ध्यान रखिएगा न्यायपालिका, तो वर्तमान में जो न्यायपालिका है वो न्यायिक सक्रियतावाद का रूप ले ली है ना। इसके तहत जो क्या औचित्य है, क्या अनौचित्य है या क्या उचित नहीं है, इसको न्यायपालिका देखती है, यानी कि प्राकृतिक न्याय की अवधारणा को न्यायपालिका लागू कराती है, है ना। तो जरूर से याद रखिएगा। और इसका, इन सब का जो मूल है वो दरअसल कहीं ना कहीं प्रस्तावना ही तो है, है ना। तो इसको हमेशा आप लोग याद रखिएगा। अगर इस तरीके से भारत में व्यवस्था हो जाती है तो कहीं ना कहीं मानव कल्याण, है ना, और अगर मानव कल्याण होगा तो वैज्ञानिक प्रगति को भी तो बढ़ावा मिलेगा। राजकीय कार्यों में धर्म का हस्तक्षेप नहीं होगा अगर धर्म पंथ निरपेक्ष है तो, है ना। तो इन सबको जरूर से आप लोग लिखने की कोशिश कीजिएगा। और इसके बाद प्रस्तावना की आलोचना भी कुछ कर दिया जाए, आप लोग करके देखिएगा। एक पन्ने में अगर प्रस्तावना की आलोचना है तो आप लोग जरा कर लीजिएगा अपने से। अब देखिए दूसरी कॉपी को देखते हैं। ये आंसर बहुत अच्छा लिखा हुआ है, इस आंसर को हम अच्छा मान रहे हैं और अच्छे से सजा सजा के लिखा गया है, इसको ध्यान रखिएगा। प्रस्तावना संविधान का सार रूप होता है, संविधान की कुंजी है, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि किसी को कुछ नहीं समझ में आ रहा तो इसके सेंटेंस को बदल सकते हैं, है ना। तो संविधान का प्रथम पृष्ठ है जिसमें संविधान में आगे क्या है यह पहले पन्ने में बता दिया गया है। किसी भी संविधान की प्रस्तावना में संविधान के ध्येय और उद्देश्य का वर्णन होता है, बहुत शानदार लिखा हुआ है। तो पॉलिटी को पढ़ते समय आप लोग एक एक पॉइंट को जरूर से ध्यान रखिएगा। प्रस्तावना का दर्शन है, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि गणराज्य यहाँ पे लिखा हुआ है, शासन की प्रकृति या राज्य की प्रकृति के परिप्रेक्ष्य में, तो जो गणराज्य है तो शासक का जो चुनाव है वो दरअसल चुनाव होता है, शासक चुनाव द्वारा, न कि वंशानुगत। जैसे ब्रिटेन में देखते हैं तो वहाँ पे वंशानुगत है, और अमेरिका और भारत जैसे देश में ये दरअसल चुनाव के द्वारा होता है। तो भारत के संदर्भ में ध्यान रखिएगा कि दो और भी बातें शामिल हो जाती हैं। क्या हो जाता है कि जो संप्रभुता है, गणतंत्र में दो और बातों को शामिल किया गया है। पहली बात यह है कि जो राजनीतिक संप्रभुता है वो किसी एक व्यक्ति या राजा के हाथों में नहीं है, बल्कि भारत में देखिएगा तो यह लोगों के हाथों में है। और दूसरी बात यह है कि किसी भी विशेषाधिकार की समाप्ति या विशेषाधिकार किसी को दिया नहीं गया है। अगर, और अगर किसी को विशेषाधिकार नहीं दिया गया है, इसका मतलब हो गया कि जो सरकारी कार्यालय है, सरकारी दफ्तर है, सार्वजनिक जो कार्यालय है, वो बिना किसी भेदभाव के प्रत्येक नागरिक के लिए खुला रहेगा। तो ये भारत के गणराज्य को परिभाषित करते हुए इसके अन्य अर्थों को भी हम देख सकते हैं। आंतरिक और बाह्य रूप से स्वयं निर्णय करता है, इसका मतलब ये नहीं हो गया कि भारत दरअसल पूरे विश्व में अपना साम्राज्य कायम करना चाहता है, है ना। तो आंतरिक और बाह्य रूप से स्वयं निर्णय करता है और इसके संदर्भ में वो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सद्भाव की भावना को भी ध्यान में रखता है। तो इन सब बातों को आप लोग लिखिएगा, पॉलिटी से जुड़ा हुआ है और अच्छा है। और देखिए दूसरी कॉपी को हम चेक कर लेते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का क्या महत्व? संविधान की प्रस्तावना में प्रतिस्थापित भारतीय राज्य व्यवस्था के दर्शन को सुस्पष्ट कीजिए। तो प्रस्तावना से संविधान के लक्ष्यों, उद्देश्यों और आदर्शों का प्रतिबिंबन होता है। भारतीय संविधान के प्रस्तावना को उद्देशिका के रूप में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 22 जनवरी 1947 को प्रस्तुत किया गया था। अब देखिए यहाँ पे आ, गलत लिखा हुआ है, नेहरू दरअसल 22 जनवरी को नहीं बल्कि तेईस सॉरी 13 दिसंबर 1946 को ये संविधान सभा के समक्ष पेश किया गया था और इसको संविधान सभा स्वीकार की है ना। तो थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे चूक हो गया है, खैर कोई बात नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि मेंस की परीक्षा में आप फैक्ट को कम डालिए, फैक्ट आवश्यकता नहीं है यहाँ पे, तथ्यों की आवश्यकता यहाँ पे ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे दरअसल आपको भाव को लिखना होता है, तो फैक्ट को कम कीजिए, कोई जरूरी नहीं इसको आप लिखने के लिए। पूछा गया है प्रस्तावना का महत्व और भारतीय राज्य व्यवस्था के संदर्भ में प्रस्तावना में जो बात है उसको बताना है, है ना। तो प्रस्तावना का संपूर्ण संविधान का सारगर्भित रूप है, है ना। इसको तो यहाँ भी लिखा सकता है, सबसे पहले भी लिखा सकता है, है ना। हमारे देश की प्रकृति से लेकर के जनता को क्या-क्या दिया जा रहा है उसका संक्षिप्त प्रस्तुतिकरण है। ऐसा नहीं है, मतलब ये सब लाइन थोड़ा सटीक नहीं माना जाता कि जनता को क्या-क्या दिया जा रहा है। दरअसल प्रस्तावना में जो बातें हैं वो एक स्वतंत्र देश के लिए क्या लक्ष्य होना चाहिए या उसके नागरिकों के लिए या जनता के लिए क्या आकांक्षाएँ होनी चाहिए वो बताया गया है, है ना। जनता को क्या-क्या हालाँकि दिया तो गया है, लेकिन आप इस लाइन को यहाँ पे ऐसे मत लिखिएगा, उसका संक्षिप्त प्रस्तुतिकरण है। के एम मुंशी ने इसे राजनीतिक जनपत्री का है, वहीं दूसरी तरफ पालकी वाला ने इसे संविधान का परिचय कहा है। इसको जरूरी नहीं है सब लिखना। और संविधान की प्रस्तावना का महत्व, संविधान की प्रस्तावना का महत्व, राज्य व्यवस्था की प्रकृति का परिचय। अब यहाँ पे राज्य व्यवस्था की प्रकृति का परिचय आपने लिखा जो, जो कि प्रश्न में पूछा गया, ठीक है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य, ठीक है, अच्छा हुआ है, लिखा हुआ है। संविधान के उद्देश्यों का परिचय, न्याय, सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक न्याय है, विचार, व्यक्ति विश्वास, धर्म, कुल मिलाकर के आपने संविधान की प्रस्तावना को मेंस की तरह लिखा, अच्छा लिखा हुआ, ठीक लग रहा है। भूगोल में ऐसा लग रहा है कि ऊपर में बादल है और हवा नीचे उतर रही है ना, तो ऐसा, खैर तो बहुत अच्छा ये मानचित्र पॉलिटी का आपका है, सब कुछ मतलब कि आप लिख दिए हैं। अब देखिए लगता है कि पेन खत्म हो गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना राज्य व्यवस्था की प्रकृति का संक्षिप्त रूप से एक ही चीज देखिए यहाँ रिपीट हो गया है कि राज्य की लोक व्यवस्था किस प्रकार होगी, इसे हम निम्न प्रकार से देख सकते हैं, हम भारत के लोग। तो प्रस्तावना का तीन चार शब्द सबसे पहले इसके स्रोत की व्याख्या करता है। जरूरी नहीं कि तीन चार शब्द आप लिखें ही, तो प्रस्तावना का ध्यान रखिएगा, प्रस्तावना इसके स्रोत की व्याख्या या बताती है, भारत की जनता इसका स्रोत है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, इसके अनुसार भारत अर्थात इंडिया अपने आंतरिक और बाह्य किसी भी प्रकार से निर्णय लेने के लिए, हाँ ठीक है, आंतरिक और बाह्य दोनों मामले में हम स्वतंत्र हैं। समाजवादी बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है, यह आर्थिक अवधारणा को मिलाकर के चलता है, बहुत बढ़िया लिखा हुआ है। भारतीय समाजवाद गांधीवाद और मार्क्सवाद का अनोखा मिशन बहुत शानदार है, जो निश्चित रूप से गांधीवाद की तरफ झुका हुआ है। भारतीय समाजवाद अर्थव्यवस्था निजी और सरकारी, बहुत शानदार लिखा हुआ है। ये ये लाइन आपका बहुत शानदार है, इस लाइन को मंजू भी लिख सकती हैं, अच्छा लिखा हुआ है। पंथ निरपेक्ष, इसका अर्थ है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, इसके नागरिक अपने धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र होंगे। इसका उल्लेख 25 से 28 में धार्मिक स्वतंत्रता के रूप में। देखिए पंथ निरपेक्ष को देखिएगा तो भारत के संविधान का जो समानता का अधिकार है वो भी बताता है, और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है जो कि धर्म जला जो है चौदह में, तो वो भी आ, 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 इसमें हो जाएगा, है ना। तो ये आर्टिकल हटा दीजिएगा, है ना। इसका उल्लेख मौलिक अधिकारों में किया गया है ना, मौलिक अधिकार कर दीजिए तो उसमें समानता भी आ जाएगा और उसमें धार्मिक स्वतंत्रता भी आ जाएगा। मानवीय उच्चतम माननीय माननीय उच्चतम न्यायालय ने पंथ निरपेक्षता को, पटना आ गए तो मच्छर का प्रकोप बढ़ गया, कॉपी चेक करते करते एक मच्छर काट लिया, खैर। तो माननीय उच्चतम न्यायालय ने पंथ निरपेक्षता को संविधान का आधारभूत लक्षण माना है। लोकतंत्र भारतीय राज्य व्यवस्था का स्वरूप लोकतंत्रात्मक होगा, न कि राजतंत्रात्मक। जनसंख्या अधिक होने के कारण अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को अपनाया गया है। इसकी क्षेत्रीय विविधता को देखते हुए ठीक लिखा हुआ ये भी ठीक है, अच्छा है। और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, बस इसमें इतना लिख सकते हैं कि जो लोकतंत्र है वो दरअसल सत्ता का जो स्रोत है, ठीक उसी के आगे वाला हिस्सा लिख दीजिएगा कि सभी लोगों को इसमें शामिल होने का, है ना, अधिकार है।
और इसकी क्षेत्रीय विविधता को देखते हुए बहुदलीय लोकतंत्र को अपनाएगा, बहुत बढ़िया, ठीक है। विचारधारा की दृष्टि से भारतीय लोकतंत्र उदारवादी है और आर्थिक न्याय के दृष्टिकोण से समाजवादी, बहुत बढ़िया लिखा हुआ है। गणराज्य है, राष्ट्राध्यक्ष निर्वाचित होगा, ना कि वंशानुगत ब्रिटेन की तरह, ठीक है, अच्छा लिखा हुआ है। और हमारा संविधान राज्य की जनता को दिए जाने वाली न्याय प्रक्रिया को भी बताता है, बहुत बढ़िया है। सामाजिक न्याय पंद्रह सत्रह तेईस अड़तीस में दिया गया, ठीक है। आर्थिक न्याय भी है, बिहार में माननीय मुख्यमंत्री का बहुत बढ़िया लिखा हुआ है, सब उदाहरण दीजिए, अच्छा है, ठीक है। राजनीतिक न्याय प्रस्ताव विचार, ठीक है, अच्छा लिखा हुआ है। व्यक्ति की गरिमा, थोड़ा सा आप इसको मात्रात्मक वाली थोड़ा ठीक कीजिए, गरिमा और राष्ट्र, मतलब ये स्मॉल रहा होगा, ये जो है ये ऐसे होगा बस। राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने की बात की गई, ठीक है, अच्छा लिखा हुआ है। निष्कर्षतः कहा सकते कि प्रस्तावना में निहित दर्शन का तात्पर्य एक ऐसे लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना जिसमें सब ठीक है, ठीक है, अच्छा। अब देखिए प्रस्तावना को आप लोग देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत सारी बातें आपको मालूम चल गई होगी। 1973 में जब सुप्रीम कोर्ट केशवानंद भारती में प्रस्तावना को वाले मैटर को देख रही थी कि संविधान का अंग है या नहीं, उसी में कही थी कि जहां कहीं पे संविधान का कोई प्रावधान संदिग्ध होगा या संविधान की भाषा संदिग्ध होगी, वहां पे जो प्रस्तावना है वो संविधान के निर्वचन में सहायक होगी। तो आप निष्कर्ष में ये लाइन को भी डाल सकते हैं, क्योंकि मंजू का जो निष्कर्ष है वो लिखा हुआ है यहाँ पे कृष्णा स्वामी अय्यर का ये स्टेटमेंट डाल दें तो इनका अच्छा निष्कर्ष है। अब इसी को हूबहू कॉपी नहीं करके कोई कृष्णा स्वामी अय्यर की जगह सुप्रीम कोर्ट का भी आप महत्व डाल सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय में ऐसा कहा है, है ना, तो वो महत्व साबित हो जाता है, है ना। और इसके अलावा देखा जाए तो उसी इसी विवाद में भी कहा गया था कि प्रस्तावना का में जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसका संशोधन नहीं हो, यानी यानी कि 368 के तहत भी इसकी जो मूल भावना है उसमें बदलाव नहीं किया सकता है, संशोधन नहीं किया सकता है ना। तो इस बातों को आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ए एस है मुजफ्फरपुर से, अच्छा है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का क्या महत्व है? भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिस्थापित भारतीय राज्य व्यवस्था को सुस्पष्ट कीजिए। संविधान की प्रस्तावना जिसे संविधान की कुंजी कहते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत एवं संविधान सभा द्वारा स्वीकृत उद्देशिका पर आधारित है, ठीक है। प्रस्तावना में संविधान सभा के महान सोच और आदर्श निहित है, ठीक है। इनमें संविधान निर्माताओं की लक्ष्य और आकांक्षाएं प्रतिबिंबित नजर आती हैं, बहुत बढ़िया है। कुछ शब्द दार्शनिक पक्ष को समेटे हुए हैं, है ना। संप्रभुता, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, ऐसा मत लिखिएगा कि प्रस्तावना में शामिल कुछ शब्द दार्शनिक पक्ष को समेटे हुए, ऐसा मत कीजिएगा, ठीक है। इस लाइन को हटा दीजिएगा, बाकी हाँ यहीं पर डैश कर दीजिएगा।
संप्रभुता, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य शब्द भारत की प्रकृति के बारे में सामाजिक न्याय, स्वतंत्रता, समानता शब्द नागरिक को प्रतिनिधि, ठीक है। संविधान की प्रस्तावना के मुख्य तथ्य, संविधान का स्रोत हम भारत के लोग अर्थात जनता, संविधान का स्वरूप, प्रभुत्व, संविधान का स्वरूप ठीक है, राज्य का स्वरूप या राज्य की प्रकृति कीजिएगा, ठीक है। संविधान का उद्देश्य तो ठीक है, संविधान का ही स्वरूप है वो भी, तो प्रभुत्व संपन्न हो जाएगा, समाजवादी है, पंथनिरपेक्ष है, लोकतंत्रात्मक है, ठीक है, न्याय है, अच्छा है संविधान का उद्देश्य। तो प्रस्तावना को भारत में राज्य व्यवस्था, हाँ, शासन का स्रोत हो गया, ठीक है। संविधान के स्वरूप के बारे में समाजवादी, पंथनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य रिपीट हो गया है। संविधान का उद्देश्य तो ये भी रिपीट हो गया है ना, सब रिपीट हो जा रहा है। तो केवल उतना ही मत लिखिए, अगर कुछ आगे इसके शब्दों को खोलना है तो लिखिए, नहीं तो वही हूबहू हो गया है ना। और ये आपका कंक्लूजन हो गया कि अतः उपयुक्त बिंदुओं से यह प्रतीत होता है कि प्रस्तावना संविधान का भाग ही नहीं अपितु संविधान का समस्त शक्ति स्वरूप उद्देश्य का सार है। तो श्रवण है, बेगू बेगूसराय से लिखे हुए हैं, तो थोड़ा सुधार की आवश्यकता है, कंटेंट की कमी है आप में, तो दोनों से आप उतारिएगा, यहाँ से यहाँ से कुछ हिस्सा ले लीजिएगा, सब लोग थोड़ा थोड़ा एक दूसरे का ले लेंगे। किन्हीं का अगर डायग्राम ठीक लग रहा हो यहाँ से कुछ उठा लीजिएगा जिनको अच्छा लगे। और अब देखिए भारतीय संविधान की प्रस्तावना का क्या महत्व है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिस्थापित भारतीय राज्य व्यवस्था के दर्शन को सुस्पष्ट कीजिए। भारतीय संविधान में उल्लिखित प्रस्तावना में संविधान के उद्देश्यों, आदर्शों और मूल्यों की झलक मिलती है। प्रस्तावना में भारत को लोकतांत्रिक, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया। देखिए थोड़ा सा अक्षर बनिए, आप राइटिंग पे फोकस कीजिएगा और जो राइटिंग आप 10 मिनट में कर रहे हैं उसको पहुंचाइए 15 मिनट में, थोड़ा समय दीजिए। आपका अक्षर ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं अगर फैन चला दें तो सब उड़ जाएगा, उस तरीके से लग रहा है, तो थोड़ा धंसाइए इसको। धंसाइए का मतलब क्या होगा, जैसे ये राइटिंग को देखिए, इस राइटिंग को देखिए, तो धंसा हुआ है, कहीं ना कहीं लगा कि पकड़े हुए ही है ना, आपको लगेगा कि पकड़ा हुआ है पन्ना को, आपका जैसा लग रहा है कि इधर उधर उड़ रहा है, तो इसको थोड़ा सुव्यवस्थित कीजिए, क्योंकि राइटिंग ठीक रहेगा तो एग्जामिनर को पढ़ने में मजा आएगा, हमको खुद ही नहीं मजा आ रहा है। तो प्रस्तावना संविधान की आत्मा है। जवाहरलाल नेहरू, संविधान, नेहरू का नाम मत लिखिए इस समय, इस सरकार में नेहरू को हटा दीजिए। झूठ मूठ का आप लोग नेहरू का नाम लिखेंगे और अगर कॉपी चेक कर, चूंकि इस समय आपको भी मालूम है कि सब लोग पैरवी से ही बैठ रहे हैं और सरकार के लोग अपने ही पक्ष के लोगों को सब कुछ बनाती है, कोई सरकार रहे, कांग्रेस में अपना बनाती है, बीजेपी में अपना, तो नाम मत लिखिए, नाम आपसे पीटी वाला फैक्ट पूछा ही नहीं गया है, तो नेहरू को छोड़ दीजिए, कोई मत लिखिए। प्रस्तावना को जवाहरलाल नेहरू ने, ने उद्देशिका के रूप में 13 दिसंबर को पेश किया और इसकी आवश्यकता ही नहीं है दरअसल लिखने की। पूछा गया आपसे प्रस्तावना का महत्व और भारतीय राज्य व्यवस्था के संदर्भ में उसकी विवेचना करना है आपको।
किंतु केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का मुख्य अंग, है ना, ठीक है, प्रस्तावना का महत्व हो गया कि प्रस्तावना के संविधान के विस्तृत विवरण का एक संक्षिप्त रूप में बहुत बढ़िया है ये लाइन। प्रस्तावना से संविधान के दर्शन को स्पष्ट झलक मिलती है, ठीक है, लेकिन दर्शन को परिभाषित भी कीजिएगा। जब कोई अनुच्छेद अस्पष्ट हो, देखिए इनका आ गया ये, है ना, बहुत बढ़िया। इसी को तो केशवानंद भारती में कहा गया है कि न्यायालय को जब भी ऐसा प्रतीत होगा कि संविधान के अन्य भागों में कोई भाषा संबंधित विवाद है या कुछ अनुच्छेद संबंधित विवाद है तो निर्वचन में प्रस्तावना की सहायता लेगी। संविधान की व्याख्या के प्रश्न पर भी प्रस्तावना का सहारा लिया जाता है, ठीक है, वही वही लाइन है। तो प्रस्तावना में निहित दर्शन, ठीक है, नहीं अलग अलग लाइन है, ठीक है, ये संविधान की व्याख्या है और यहाँ पे असंदिग्धता है, ठीक है। प्रस्तावना में निहित दर्शन हो गया संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य स्वतंत्रता न्याय, ठीक, राष्ट्र की भावना अखंडता व्यक्ति गरिमा समता, ठीक है। पंथ निरपेक्षता संविधान का अनुच्छेद 25 से 28 प्रस्तावना के पंथ निरपेक्ष के दर्शन को चले, दरअसल पंथ निरपेक्षता ठीक लिखे हैं आप के दर्शन को चरितार्थ करता है, लेकिन मौलिक अधिकार ही लिख दीजिए। आर्टिकल अलग अलग करने की बजाय ऐसा लगेगा कि आपको सिर्फ पंथ निरपेक्षता के संदर्भ में एक ही पक्ष पता है आपको। समानता के अधिकार में भी धार्मिक स्वतंत्रता है, है ना, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर किसी पे भेदभाव नहीं किया सकता है ना, तो समानता के अधिकार में भी शामिल है। और लोकतंत्रात्मक हम भारत के लोग हैं, ठीक है, भारत का शासन, भारत की जनता भारत का शासन करेगी, नहीं, भारत की जनता भारत का शासन नहीं करेगी, यानी कि जो शक्ति का स्रोत है ना वो दरअसल जनता है ना, वो है। इसके लिए संविधान द्वारा संसदीय लोकतंत्र को अपनाया गया है। प्रस्तावना में स्थित लिखित लोकतंत्र का अर्थ राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र से, ठीक है। गणराज्य है, गणराज्य में राज्य के प्रमुख स्रोत के रूप में जनता के द्वारा निर्वाचित व्यक्ति होता है। जनता के द्वारा भारत का राष्ट्रपति लोगों द्वारा अप्रत्यक्ष जो है, ठीक है। स्वतंत्रता, न्याय, समता, ठीक है, अच्छा है। व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता। इस प्रकार कहा जा सकता है कि संविधान में उल्लिखित प्रस्तावना में संविधान के दर्शन का परिचय कराती है। के ए मुंशी ने प्रस्तावना को प्रजातांत्रिक गणराज्य की गणतंत्र की कुंडली, जन्म कुंडली माना, ठीक है, पॉलिटिकल हॉरोस्कोप उन्होंने कहा था। प्रस्तावना भारत के सभी नागरिकों के लिए विकासोन्मुख से बहुत बढ़िया लाइन है ये, विकासोन्मुख सिद्धांत प्रस्तुत करती है जो लोक कल्याणकारी नीतियां बनाने, ये लाइन बहुत अच्छा है इनका, इनका नीचे का जो है बहुत शानदार लाइन है। आगे देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का क्या महत्व है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिस्थापित भारतीय राज्य व्यवस्था के दर्शन को सुस्पष्ट करना है। प्रस्तावना भारतीय संविधान की भूमिका की भांति है, जिसमें संविधान की भूमिका की भांति जिसमें संविधान के आदर्शों, उद्देश्यों, सरकार के स्वरूप, संविधान के स्रोतों से, ठीक है।
प्रस्तावना नहीं प्रस्तावना, इस पर इन सब पे कंट्रोल कीजिएगा। नेहरू जी द्वारा आप थोड़ा ज़्यादा लिबरल हो गए हैं और 13 दिसंबर 1946, नेहरू जी का नाम मत लिखिएगा, 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में प्रस्तुत था बाईस, ठीक है। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने फिर दोबारा आपने रिपीट किया, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को विश्व की दो महानतम क्रांतियों, इसकी आवश्यकता नहीं है। प्रस्तावना के द्वारा भारतीय संविधान के आदर्शों और उद्देश्यों को प्रतिबिंबित किया गया है। इसमें संविधान के अन्य भागों के निर्वचन या व्याख्या में सहायता ली जा सकती है, लेकिन यह न्याय योग्य नहीं है। बहुत शानदार ये लाइन है, यह न्याय योग्य नहीं है। विभिन्न संवैधानिक वादों से भी इसकी चर्चा नहीं करनी है, वाद पूछा ही नहीं गया आपसे, प्रस्तावना का महत्व पूछा गया है। प्रस्तावना के महत्व पर चर्चित कथन, इसकी आवश्यकता तब होती है जब आप कोई पीएचडी वगैरह का एग्जाम लिखने जाते हैं तब। यहाँ पूछा गया टू द पॉइंट लिखना है, महत्व को बताइए। तो निष्कर्ष में एक दो लाइन को उठा के दे सकते हैं कि संविधान की कुंजी कहाँ है ना, वो आपसे महत्व जानना चाह रहा है, न कि दूसरे के विचारों को पूछा गया है। यहाँ कहाँ कहा गया है कि आप किसी भी दार्शनिक या किसी भी जो पॉलिटिकल थिंकर है उनके विचारों को आप बताइए, है ना। तो सिर्फ सिंपल महत्व पूछा गया, उसको अपने भाषा में, क्योंकि आप ब्यूरोक्रेट्स में ब्यूरोक्रेट्स बनने जा रहे हैं तो आपको अपने भाषा में लिखना है। आप अर्नेस्ट बेकर के शब्दों को लिखिएगा तो कहीं ना कहीं आप उनकी बातों को लिख दीजिएगा, आप अपनी बातों को तो लिखिएगा नहीं। अपनी बातों को लिख करके इनके स्टेटमेंट को डाल सकते हैं निष्कर्ष में। फोटो बढ़िया है, पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक प्रस्तावना का आदर्श, संप्रभुता, समाजवादी गणतंत्र, बहुत बढ़िया है। तो आपका एकदम से शानदार डायग्राम है। प्रस्तावना का आदर्श, संप्रभुता, इसमें तात्पर्य है भारत में एक ऐसी सत्ता है जो अपने आंतरिक और बाहरी मामले में निर्णय तो संप्रभु है, ठीक है। मतलब भारत अपने आंतरिक और बाह्य मामले में स्वतंत्र है, यही संप्रभु हो गया। समाजवादी, समाजवाद का एक आर्थिक सामाजिक अवधारणा जो भारतीय, इन सब लाइन को सुधारिएगा। आर्थिक आधार पर समानता लाने का उद्देश्य। सर्वोच्च न्यायालय ने भारतीय संदर्भ में समाजवाद की व्याख्या में देश के संसाधनों का सामूहिक हित में, दरअसल संविधान में ध्यान रखेंगे कि जो समाजवाद है वो अस्पष्ट है, तो अस्पष्टता के कारण अलग-अलग संदर्भों में इसकी व्याख्या कर दी जाती है। मिला जुला करके देखिएगा तो इसमें साधनों को केंद्रीयकरण नहीं करने की बात की गई है, यानी कि विभेद को बढ़ावा नहीं दिया जाएगा। पंथ निरपेक्ष या सामान्य अर्थों में धर्मनिरपेक्षता का ही रूप है। भारतीय अर्थों में पंथ निरपेक्ष सरकार के स्तर पे, जनता के स्तर पे राज्य का कोई धर्म नहीं होगा और जनता को धर्म बहुत बढ़िया। ये लाइन इनका बहुत शानदार है, ये बहुत शानदार है। आ, अच्छा लिखा हुआ है। लोकतांत्रिक, इसमें शासन की सर्वोच्चता जनता में निहित होती है, अर्थात इसमें ठीक है जनता द्वारा निर्वाचित होता है सरकार। शब्दों को साफ साफ लिखिएगा, थोड़ा दिक्कत होता है पहली बार, आपके लिए बहुत आसान है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, लेकिन हमें पढ़ने में दिक्कत होगी।
और बीपीएससी वालों को तो और समय नहीं रहेगा, उसके पास जैसे मेरे पास अभी सौ कॉपी तो, तो दिक्कत हो जाता है। राज्य का प्रमुख निर्वाचन, राज्य का प्रमुख निर्वाचित होगा, वंशानुगत नहीं, है ना। तो यहाँ पे कॉमा लगेगा। भारत के राष्ट्रपति जो भारत के राष्ट्र प्रमुख हैं, अप्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा निर्वाचित होते हैं, ठीक है। कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि प्रस्तावना भारतीय संविधान के आदर्शों उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है, यद्यपि यह संविधान का भाग है तथा संविधान के अन्य भागों के निर्वाचन में इसकी सहायता ली जा सकती है, इसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा महत्व को और बढ़िया से बताइए, आप कहीं ना कहीं बहुत संक्षिप्त कर दिए हैं और अनावश्यक बातों को भी लिख दिए हैं, विवाद वगैरह को लिख दिए हैं, तो ये वाद वगैरह आपको नहीं लिखना चाहिए था। तो जो पांचों आंसर आया है ना आज का, आप लोग आपस में एक दूसरे से लिख लीजिए, इस आंसर को आधार बना करके आगे बढ़ाइए, है ना। ये भी आंसर बहुत सटीक था, बहुत अच्छा आंसर लिखा हुआ है। टॉप थ्री का बहुत शानदार है, ये वाला, ये वाला नहीं, ये वाला इनका। तो हाँ, सब आपस में मिला जुला करके आप लोग एक अच्छा आंसर तैयार कर लीजिएगा। पांच कॉपी आपके समक्ष है और आंसर तैयार कर लीजिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है। बस आलोचना किसी का नहीं है तो आलोचना भी लिख लीजिएगा। और अगली सवाल की प्रतीक्षा कीजिए। पांच कॉपी से मुझे लगता है कि सब लोग को एक आधार मिल गया होगा इसमें। आप लोग अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई सवाल पूछ लीजिएगा मेरे से। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया।